Hi everyone, welcome to my channel Ruchi style and tips. और आज का वीडियो मैं स्टार्ट कर रही हूँ मॉर्निंग से। आपके साथ मैं अपना morning routine शेयर करने वाली हूँ। और टाइम एकदम सुबह का टाइम है, घड़ी मैंने नहीं देखा है लेकिन छः साढ़े छः ऐसे कुछ हो रहा होगा। और आज मैं लेट हो गई हूँ क्योंकि छुट्टी थी तो फिर लेट हो गया। और पूजा मैं कर चुकी हूँ, मैंने दूध उबाल के टांग दिया है और चाय मैंने चढ़ा के रखी है। तो मैंने सोचा थोड़ा आपसे बातें कर लेती हूँ, उसके बाद फिर अपना काम शुरू करती हूँ। तो आज कभी-कभी हो जाता है ना कि हम लोग लेट हो जाते हैं खाना बनाने में, या फिर कोई अचानक से मेहमान आ गया है, तो उसके लिए कुछ ट्रिक्स सबके पास होती हैं, आपके पास होंगी, मेरे पास भी हैं। और आज मैं वही ट्रिक्स अपनाने जा रही हूँ क्योंकि आज मैं थोड़ा सा लेट हो गई हूँ, तो आज मैं वही, वही ट्रिक्स के साथ खाना बनाने वाली हूँ। और अब सब्जी और दाल मैं एक साथ बनाने वाली हूँ, जिससे कि बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाएगा और बहुत इजी हो जाएगा। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लूँगी आप लोग क्या-क्या अपनाते हो अगर आपको बहुत जल्दी होती है तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। और चलो हम देखते हैं फिर कैसे करना है और क्या-क्या करना है।
सबसे पहले मैं कुकर चढ़ा दूंगी और धोकर और छीलकर मैंने आलू उसी में रख दिए हैं। फिर उसके बाद मैं दाल डाल दूंगी उसी में, जो कि आज मैं पीली वाली दाल मतलब कि अरहर की दाल डाल रही हूँ। और उसी में मैं टमाटर डाल दूँगी, फिर नमक डाल दूँगी। नमक आपको आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करना है। और फिर डाल दूँगी उसी में मैं हल्दी। अगर आप चाहो तो आप हल्दी छौंक के टाइम भी लगा सकते हो, अगर आपको आलू येलो कलर के नहीं चाहिए तो आप बाद में हल्दी डाल दो, बट मैं तुरंत डाल देती हूँ क्योंकि मेरे घर में सबको अच्छे लगते हैं और हल्दी ज़्यादा मेरे घर में यूज़ होता है हर चीज़ में। तो इसी टाइम मैं सब्जी के लिए टमाटर और प्याज वगैरह भी काट के रख लूँगी। इधर हमारी दाल अच्छे से पक चुकी है, लेकिन अभी प्रेशर नहीं निकला था तो मैं उधर छौंकने की तैयारी कर रही हूँ। और मैंने उसमें मेथी और हींग डाल दिया है। मेथी और हींग पक गया था तो उसी टाइम मैंने उसमें प्याज डाल दिया है। और जब तक वो सब कुछ पकेगा तब तक इधर मैं खोल लूँगी अपना कुकर भी। और मैं काट लेती हूँ सबसे पहले धनिया, जिससे कि धनिया भी उसी टाइम कट हो जाएगा। और उस दूसरी तरफ मैंने पहले ही आटा गूँथ के रख दिया है और उसको थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। फिर एक साइड इधर मैं सब्जी छौंक के दूसरी तरफ फिर इसी कुकर को मैं धुल के इसी में मैं चावल भी डालने वाली हूँ।
तो अभी मैं पहले अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज अच्छे से तल लूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी दाल कितने अच्छे से बॉयल हो गई है और आलू भी बहुत अच्छे से बॉयल हो गए हैं। और उस साइड मैंने कुकर धुल के और धुल के रख दिया है, उसी में मैं डाल दूँगी चावल। तो अभी सबसे पहले इसमें हम डाल देते हैं छौंक के लिए हम तैयार कर लेते हैं। तो इसमें मैं हल्दी और कोरिएंडर पाउडर मतलब कि धनिया, गरम मसाला सब कुछ मैं डाल दूँगी। और टमाटर के साथ गलने के लिए मैं डालूँगी नमक। तो नमक आपको फिर से जितना आप खाते हो उससे कम डालना है, तो मैंने ज़्यादा डाल दिया था इसलिए मैं निकाल ले रही हूँ, क्योंकि इसमें नमक पहले से भी था। तो अगर आप ज़्यादा नमक डाल दोगे तो और ज़्यादा हो जाएगा। और इस साइड मैंने पहले से धुल के रखा था चावल, तो चावल में डाल दूँगी। और चावल डाल के फिर इधर मैं सब्जी छौंक दूंगी और रोटी भी इसी टाइम में बना लूँगी, क्योंकि सब्जी छौंकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आपके उबले हुए आलू हैं तो बस दस पाँच मिनट लगता है और तुरंत झटपट हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने काटा नहीं है आलू, क्योंकि वो अच्छे से बॉईल हो गए थे, तो उनको बस अपनी जो कलछुल है उसी की हेल्प से मैं अच्छे से फोड़ लूँगी। और मेरे यहाँ इसको कलछुल बोलते हैं, कलछी भी बहुत से लोग बोलते हैं। आप क्या बोलते हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और तो इसी टाइम में देख सकते हो आप बहुत अच्छे से सारे आलू छोटे-छोटे टुकड़े हो गए हैं। और थोड़ा सा इसको मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। थोड़ी देर के लिए इसको फ्राई करूँगी, फिर मैं धनिया डाल दूँगी। धनिया मैं पूरी नहीं डालूँगी क्योंकि दाल में भी डालना है अभी। तो सब्जी पक गई है और यहाँ पे आप देख सकते हो सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है और बहुत जल्दी बनती है, मतलब पूरा खाना बस बीस मिनट में बनता है। अगर आपको ऐसे कभी बहुत ज़्यादा जल्दी हो तो आप ऐसे ज़रूर ट्राई करें एक बार, बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाता है। दाल और सब आलू आप बॉईल करने को रख दो, बस बहुत इजीली बहुत जल्दी बन जाएगा। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और अगर आप ऐसा करते हो तो मुझे कमेंट करो। तो इधर मेरी दाल बहुत अच्छे से पक गई है और इसी टाइम मैं दाल छौंक दूंगी। और उसके बाद तड़का लगाने के बाद जो बची हुई धनिया थी, धनिया की जो पत्तियां थी वो भी इसी में डाल दूंगी। तो इससे दाल का कलर और टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, थोड़ा सा अलग फ्लेवर हो जाएगा। तो ये है पूरा खाना और आप भी खा लो थोड़ा सा। और मैं देने जा रही हूँ मिश्रा जी को, क्योंकि भोग मैंने पहले ही लगा दिया था। और उसके बाद फिर इसमें सब्ज़ी और प्याज अलग से रख दिया है, क्योंकि प्याज हमारे घर भोग नहीं लगाया जाता है। तो और दही बड़े बनाए थे हमने, पहले ही बनाए थे, तो उसको भी मैंने इसी टाइम रख दिया। और ये वाली थाली हम मिश्रा जी खाएंगे, तो सबसे पहले आप लोग खा लो और मुझे बताओ कैसा बना है।
तो सब लोग छत पे हैं और मैंने बिंदी नहीं लगाया है, हाथ में ले रखी, तो मैं सबसे पहले बिंदी लगा लेती हूँ। और मैं थोड़ा सा बिंदी ऊपर लगाना प्रेफर करती हूँ। आप लोग कहाँ लगाते हो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और मैं जा रही हूँ कपड़े फैलाने छत पे, क्योंकि धुल के मैंने डाल दिए थे लेकिन सुखाने के लिए टाइम ही नहीं बचा था और साथ में मौसम भी बहुत ज़्यादा ख़राब था, तो अभी थोड़ी थोड़ी सी धूप आई है। तो मैं जा रही हूँ छत पे छत पे कपड़े फैलाने। और मैंने सोचा था थोड़ी देर बैठूंगी, बट यहाँ धूप वूप बिल्कुल नहीं है। देखो कैसे मौसम है। और ये देखो मिश्रा जी बेचारे टोपी वोपी लगा, चौबीस घंटे की टोपी रहती है। ये यहाँ थे लेकिन अभी नीचे सब लोग आ गए हैं तो वो चले जा रहे हैं और मुझे भी जाना पड़ेगा। कपड़े मैंने फैला दिए हैं, थोड़े से भी फैलाने को बचे हैं। और मौसम मैं दिखा देती हूँ आप लोगों को, देख सकते हो धूप का कहीं नामो निशान नहीं है, बट हवा बहुत तेज़ चल रही है और ठंड थोड़ी सी कम है। मतलब जैसे रोज़ बहुत ज़्यादा गलन टाइप होती ना, तो वो गलन नहीं है। और लग रहा है जैसे सूरज की थोड़ी थोड़ी गर्मी आ रही है। तो बाकी मौसम आप देख ही सकते हो। और बहुत सारी चिड़िया बोल रही हैं, क्योंकि ऐसा मौसम होता है तो चिड़िया वगैरह बहुत ज़्यादा आ जाती हैं। और अभी नीचे जाके कुछ चाय पानी बनाना पड़ेगा, चाय नाश्ता। और देखो क्या क्या करना पड़ता है, हो सकता है खाना भी दोबारा से बनाना पड़ जाए। तो कपड़े मैं जल्दी से फैला लेती हूँ, उसके बाद थोड़ा सा बालों को थोड़ी देर के लिए दो चार मिनट के लिए खोल दूँगी, जिससे कि अभी थोड़ा थोड़ा गीले हैं वो सही हो जाएंगे। और फिर
तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा एलोवेरा जेल लूँगी और अच्छे से मसाज कर लूँगी, रूट टू टिप मसाज करूँगी, क्योंकि इस टाइम पे कोई भी हेयर पैक या फिर कुछ नहीं हो पाता है। तो थोड़ा सा एक एलोवेरा जेल जो लगा लेती हूँ ना, तो थोड़ा सा बालों के लिए अच्छा हो जाता है, मतलब एक कवर टाइप का हो जाता है। पॉल्यूशन और धूप, क्योंकि मैं धूप अगर रहती है तो सारा दिन मैं धूप में रहती हूँ, तो थोड़ा सा बचाव के लिए मैं लगा लेती हूँ। और आप लोग भी ज़रूर यूज़ करना।
तो सर्दियों में ना तो स्किन केयर हो पाता है सही से, ना तो हेयर केयर हो पाता है, क्योंकि आप फेस पैक लगाओगे वो भी ठंडा ठंडा लगेगा और हेयर पैक लगाओगे वो भी ठंडा लगेगा, तो इससे कुछ नहीं हो पाता है। और देखो एक छोटा सा मुझे दाना भी हो गया है और ये मैं लेके बैठी हूँ, तो इसको मैं खाने जा रही थी। और है ये क्या, तो अभी आप लोग शायद हंसने लगोगे क्योंकि ये सोन पापड़ी है और इसको ये पूरा टूट गई है, मतलब पीस में होती है।
तो ये टूट गई है तो फिर जानते हो हम भारतीय लोग कुछ <laughs> फेंकते नहीं हैं, तो वही मैं खाने बैठ गई थी। वैसे भी मुझे सोन पापड़ी बहुत ज़्यादा पसंद है और आज का व्लॉग भी बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है, तो वो आप ज़्यादा नहीं खींचूंगी इसको और यहीं तक बंद करूँगी, यहीं पे आज एंड कर दूँगी। और आप लोगों, अगर आप लोग हेयर पैक और फेस पैक लगाते हो या फिर आपको इनसे जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और अगर आप लगाते हो ऑलरेडी पहले से ही लगाते हो तो कौन सा लगाते हो, क्या आपको लगाना ज़्यादा अच्छा लगता है वो भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आज का व्लॉग यहीं तक था। अगर व्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो please like share and comment कर देना। और मैं फिर से मिलूंगी बहुत अच्छे व्लॉग के साथ या फिर बहुत अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।